भारत के खिलाफ दूसरे Test match में न्यूजीलैंड के स्पिनर Ajaz Patel का जादू सर चढ़कर बोल रहा है, जहां एक तरफ न्यूजीलैंड के बाकी गेंदबाज भारतीय टीम के एक विकेट भी निकालने में संघर्ष कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ एजाज ने अपनी ऑफ स्पिन गेंदों से भारतीय टीम के सभी विकेट खुद ही चटका दिए और पूरी भारतीय टीम को ढेर करके रख दिया और अपनी शानदार गेंदबाजी के दम पर बड़े बड़े दिग्गजों की एलिट क्लब में अपना नाम दर्ज कर दिया और न केवल Test match में न्यूजीलैंड की टीम की वापसी करा दी है, बल्कि इतिहास के पन्नों में अपना नाम स्वर्णिम अक्षरों में भी दर्ज करा दिया है। तो आखिर कैसे अपने होम ग्राउंड पर न्यूजीलैंड के लिए खेलते हुए एजाज ने भारतीय खेमे में हड़कंप मचा दिया और रिकॉर्डों की झड़ी लगा दी है, हम इस रिपोर्ट में देंगे पूरी जानकारी। भारत और न्यूजीलैंड के बीच फिलहाल सीरीज का दूसरा और निर्णायक Test match खेला जा रहा है, जहां आज Wankhede Stadium में न्यूजीलैंड के स्पिनर Ajaz Patel ने अपनी फिरकी का जाल ऐसा बुना कि सभी भारतीय बल्लेबाज उनके इस जाल में फंसते नजर आए और 33 वर्ष के इस बाएं हाथ के स्पिनर ने मुकाबले में 10 विकेट झटक कर भारतीय टीम को धराशाही करके रख दिया और अपना सातवां ही टेस्ट खेल रहे न्यूजीलैंड के इस होनहार गेंदबाज ने पूर्व भारतीय स्पिनर अनिल Kumble और Jim Laker जैसे दिग्गज खिलाड़ियों के साथ अपना नाम शामिल करा दिया है, जहां Mumbai में ही जन्मे एजाज ने वानखेड़े में एक करिश्माई गेंदबाजी का स्पेल डालकर इतिहास रच दिया, जहां उन्होंने एक ही पारी में भारत के सभी 10 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजकर Kumble और लेकर के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है और एक ही पारी में 10 विकेट निकालने वाले वो दुनिया के तीसरे गेंदबाज बने हैं। इससे पहले 1999 में Feroz Shah Kotla में अनिल Kumble ने Pakistan के खिलाफ ये इतिहास रचा था। वहीं 1956 में पहली बार इस कारनामे को इंग्लैंड के दिग्गज गेंदबाज Jim Laker के द्वारा अंजाम दिया गया था और अब उस एलिट लिस्ट में एजाज का नाम भी सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो गया है, जहां आज दूसरे दिन उन्होंने पहली पारी में 119 रन देकर 10 विकेट झटक लिए और भारतीय पारी की कमर तोड़ के रख दी और किसी भी विदेशी गेंदबाज के द्वारा भारत में किया गया ये सबसे बेहतर प्रदर्शन भी साबित हुआ है। इससे पहले ये रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के नाथन लियोन के नाम दर्ज था, जिन्होंने 2017 में 8 विकेट चटकाए थे और एजाज की ऐतिहासिक गेंदबाजी के बाद टीम India की पहली पारी सिर्फ 325 रनों पर ही सिमट कर रह गई। इसके अलावा एजाज ने ऐसे कारनामे को अंजाम दिया है जो आज से पहले सिर्फ एक बार ही हुआ था। बता दें, एजाज भारत में बतौर left-arm spinner 5 या उससे ऊपर विकेट लेने वाले दूसरे सबसे उम्र दराज गेंदबाज भी बन गए हैं। उन्होंने 33 साल और 43 दिन की उम्र में ये उपलब्धि हासिल कर ली है। तो Mumbai में जन्मे क्रिकेटर ने भारत छोड़कर न्यूजीलैंड के लिए खेलने का फैसला किया और आज भारतीय टीम के लिए बड़ा सिरदर्द बन गए हैं। ऐसे में आपके हिसाब से क्या Ajaz Patel न्यूजीलैंड के सबसे बड़े स्पिनर बनने का मादा रखते हैं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और क्रिकेट से जुड़ी ऐसे ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel Cricket In India को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। हमारे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।